इलक़् थे nagging, के डियों फॉर अन्हें रॉआ अन्हें का टिखेन लिकु सव capabilities का तक गुझा लेहसाे सब्सक्राया? एक मिनले का दिखा ताथ न्हें के लिखाता तो इडिश के सब्सक्राइव पार। इंचकन इनचकर पार्तिकल लिखा यह इद फॉर का है? मतलब जो पाइटिकल्स होगा हुनकी जो जिन फीकानिटिक एनरजी वह सब का जो अ मेसरमेंट होगा थिकल्स अजैना वो किसे फॉयल में होगा धर्मल एनरजी कर फॉयल में होगा औरा कि ये किसके ओपर से कि इस बेज़ आन टेंपरेचरि एकिसकी ओपर बेज आ based on temperature अच्छा ये भी आपको बता है कि जैसे जैसे temperature बढ़ाएंगे तो kinetic energy भी क्या हो जाएगी बढ़ेगी क्यों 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 क्या होगे fast move करेंगे तो इसलिए kinetic energy क्या है बढ़ जाएगी ठीक है और इसलिए इसका answer क्या दिया जाता है जैसे hot food होता है आपको question भी आता है कि why hot food जो भी गरम खाना रहता है उसकी जो aroma होती है aroma मतलब khushboo इसकी जो hot food होता है इसकी aroma मतलब इसकी जो khushboo होती है वो क्या होती है फैल जाती है ठीक है इसकी khushboo क्या होती है फैलती है और एनर्जी जादा होने के कारण वो इधर-दर फैलते हैं और अपनी कुछभू को फैला देते हैं तो यह रिजन है मतला हाँ यह एक्जामपल है और वाय में भी पुछा जाता है वाय हॉट पूड है वारो मनाइन्थ में भी कोशन था है ठीक है चीज तैप से क्यों होता है उसके बात फिर solid, liquid और gas अचा दो तरीके से चीज़ें होती है किसी भी physical state solid, liquid और gas मैंने आपको बताया था solid हो, liquid हो या फिर gas हो यह तीनो states यह तीनो states किसके कारण होती है दो तरीके की चीज़ों की कारण होती है तो intermolecular force of attraction के कारण और दूसरी होती है thermal energy के कारण चेप्ट सॉलिट में क्या होते है कि कम होते है और gases में particles बहुत दूर होते हैं तो हम solid, liquid, gas का difference तो तो इसी में particles बहुत दूर दूर होते हैं तो इसमें force बहुत काम होता है अच्छा thermal energy की बात करें हम, thermal energy अब बताओ किसमें ज़्यादा कम होगा solid के particles क्या होते हैं पास-पास में होते हैं particles है most thermal energy that's why particles here 쟁 primary energy तो solid में क्या होगा least thermal energy होगी इसमें क्या होगी thermal energy कम से कम होगी पता है कियो PARTICLS PASS में है particles को एद दर गूमने की जगए नहीं मिल रही है पता है solid में particles क्या होते है बहुत बहुत पास होते हैं तो उसको गुनने की जगे नहीं मिलती पार्टिकल अपनी जगे पर वाइबरेट करते रहते हैं तो कानेटी के थर्मल एनर्जी क्या होती है इसकी सबसे काम होती है लिक्वीड की इंटर्मिडेट होती है लिक्वीड की इंटर्मिडेट थोड़ी कि अब आप सालीड लिक्वृट और गेस में हम कनवर्जन मतलब लिक्विटा कर दिया है आपको है ना उससे कैसे क्या कशिभार्ट कर रहे हैं आप एक छीज़ देखते हैं कि म माल लिजये आपके पास यह जाद हैं लिक्विड में पारिटिकल्स थोड़े क्या होते हैं हल्के से दूर होते हैं। ठीक है। अब आपको इसे माल लो किसमें convert करना है। Solid में convert करना है। Solid में Solid में convert करने के लिए क्लिए क्या condition होती है। Inter-Molecular forces क्या होना चाहिए। ज्यादा होना चाहिए और thermal energy क्या का मुझा होनी चीए का मुझा है मतलब अगर हम दोनों का कंपेर करें थर्मल एनर्जी और इंटर मोलीकुलर फोर्स ज्यादा है किस से थर्मल एनर्जी से तो लिक्वेट से अगर मुझे माल लीजिए किसमें कनवर्ट करना है सॉलिड में माल लीजिए कोई लिक्वेट है अपने लिक्वेट को रिप्स लिया है इसको हम कनवर्ट करना है तो सॉलिड के पार्टिकल्स क्या होंगे तुझे मैं कैसे कर सकता हूं प्रेशर को क्या करना पड़े। बढ़ाना पड़ेगा। प्रेशर बढ़ाओंगा तो इसके ऊपर दब आए गो और ये पार्टिकल पास पास आजाएंगे। नहीं temperature को क्या करूँगा। इ legitน's में तो मुझे क्या करना होगा। है पर प्रेशर को कम करऊंगा तो पाइटिकल दूर उजाएंगे उलटा मुझे म्यूर्ट करना लिक्विर्ट प्रेशर को किया करऊंगा रभ घरव स्वुर मुण चाहर सा ज्यादाज ता कि इसको थर्मल होती है उसको लीक्विट करना है आपसने लिक्विट से गहτα होते हैं दूर दूर होते हैं तो जब आपको लिक्विट करना होगा और प्रेशर को अगटाना होगा व हो गटांगा तो पार्得 दूर हो जाएंगे और temperature क्या करूंगा temperature बढ़ाऊंगा ताकि thermal energy क्या हो ज्यादा हो जाए क्योंकि gases में क्या होता है gases में क्या होता है जो thermal energy होती है that is greater than intermolecular force ठीक है और जब मुझे उल्टा करना है gas से liquid में convert करना है किसी भी चीज को gas से liquid में convert करना है तो pressure बढ़ाऊंगा pressure बढ़ाऊंगा temperature क्या करूंगा कम करूंगा इसी चीज को बोलता है condensation क्या बोलता है condensation यह नायत में पढ़ा था clear मतलब एक मात्र pressure responsible नहीं है साथ साथ आपको किसको भी control करना पढ़ेगा temperature को objective में आता है कि ठीक है कोन responsible होता है pressure की temperature solid से liquid gas और convert करने में ठीक है सीधा साथ example है जैसे gas gas को आप convert कर सकते जिसे water vapor water vapor एक gas है उसके ओपर थाली डग दो थाली डग देते हैं तो क्या होता है और और सारी की सारा जो पानी हो लिक्वीड अपिस से बन जाता है तो यह condensation सेम प्रोसेस हो रहा है तो उस समय कहीं न कहीं यह प्रोसेस होती है मतलब उसका temperature जो हो रहा है थाली पे काम है तो temperature ठंडा है थोड़ा सा और pressure क्या है ज्यादा है उस particular area पे तो वह चीज क्या हो भी gas किसमें convert हो जा रही है liquid में convert हो रही है और तमाम तरह के hydrogen, nitrogen, gas liquid fight जो होती है आप जिसको बोल रहे हो को convert की जाती है इनी प्रोसेस से ठीक है आपका DO जो होता है DO को भी क्या किया जाता है pressure को high press करके high pressure लगाके bottle में बंद कर दिये जाता है DO gas होता है पूरा तो gas को आप उसमें convert करते हो liquid में आप जब इसको button on करते हो तो आपको particles क्या होते हैं मतलब वो किसमें ठंडे लगते हैं लिक्वीड जैसे लगते हैं तो इसका मतलब वह तरीके का उसके अंदर liquid वह रहा हुआ है पर वह है नहीं के forcefully liquid में convert किया गया है तो जैसे ही वह धकान कुलता है तो इसको आजाज ही मिलती ही कि चलो तो बहुत जगे घुमो तो वह तरीके से अपनी जगे को घट जगे पहला लेते हैं तो इस इस थर्मल एनरजी का एडिया ठीक है तो लिक्वीड जो भी होता लिक्वीड एक perfect balance करता है लिक्वीड में क्या होगा यहां पर लिक्वीड का point क्या होगा balancing होगी लिक्वीड में क्या होगा balancing किसमें होगी balancing in thermal energy and intermolecular forces मतलब intermediate होगे clear अरे liquid की बात कर रहे है thermal energy and intermolecular forces आपस में इस तरीक से होगे कि particles ज्यादा दूर भी नहीं जाएं और ज्यादा पास भी ना है वो balancing है उसको बता है ठीक है तो यह आपका था किसका thermal energy का part अब आगे हम जितने भी laws पढ़ने वाले हैं ठीक है उसके लिए कुछ measurement quantities की बात करेंगे आपन तो कुछ units वगर और यह जो मैं लिखवा रहा हूं यह बहुत काम की चीज़ है यह चल रहा है ना नेक्स अब है gacious state next setting ना दो gacious state कुछ points है gacious state पहला point मतलब हम especially gaze की बात कर रहें जो 9 में पड़ा था क्या gaze का कोई fix the shape है तो पहला not fix the shape gaze का कोई fix the shape नहीं है क्या gaze का कोई fix the volume है आप जिस बरतन में डालते हो वैसा रूप धरन कर लेती है इसलिए shape उसका perfect नहीं है और उसका volume भी fix नहीं है not fix the volume ठीक है particles of gases have अच्छा wonder wall forces ज्यादा है की कम कम है wonder wall forces क्या है less है thermal energy क्या है ज्यादा इसी को intermolecular force का है wonder wall force का अभी पढ़ा था दो-तीन दिन पहले कानेटिक energy क्या है पार्टिकल्स की ठीक है पार्टिकल्स कंटिनेशली मूव भी कर रहे है और क्या है they are not at rest short valley crown ॏ particles apply pressure in all direction also और equally कैसा pressure exert करते हैं equal pressure highly compressible होते हैं इसमें एक भी ऐसा point नहीं जो समझ में नहीं आएगा और इनकी जो density होती है density that is mass upon volume density क्या होती है mass upon volume बहुत काम होती है rate point gases can mix with each other in any proportion and each other in any ratio यह पॉइंट दे रखें आपको गेशे इस्टेट के नॉट फिक्स शेफ नॉट फिक्स वालियूम पताएं इसमें को दिक्कत हैं हाइली कंप्रेसिबल होती गेस को आप जितना कंप्रेस करना चाहो उतना कंप्रेस हो सकती है अच्छा इसकी भी एक लिमिट होती है आपको पता होना चीए कि हाँ कि पार्टिकल्स को जैसे गेसे से इतने दूर पार्टिकल है आपने इतना पास ले आए और पास में ले आए अब इससे ज्यादा पास कुम्त कर दोगे तो फिर पता है ना इसमें रिपल्शन चालू हो जाता है कि इसमें के व्या है हो जयता है यह चीज हमने पड़ी होगी है यह इसमें होता है बाल में एक कि ले वाद जाद ही चिपका देते हैं तो फिर क्या होता है उस्में जर्छिस से प्रूस लगा दिया यह तो इसमें रिपल्शन भी चालू हो जाता है तो यह पॉइंट को याद रखना इस कॉंसेप्ट को मैं आगे भी यूज करूंगा ठीक है अब नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है अच्छा एलिमेंट किसे कहते हैं यह क्लियर है मैं कि अब आपको मतलब मैं इस पता रहा हूं इसमें से 11 इसमें से 11 का नाम भी तो इसने बोला है कि हम तो इसी कोई मान रहे हैं कि सबसे प worn यह इसके बाद इलियम के बाद नीओन होनर यक्रेपटाण लेन और रेडा़न ने को यह को मनते हैं को इसके बाद यह वाले में जुट में नक इसन लोरीन और यह क्लोरीन रहेrial पतला चीमेन इतने खेयविक हैं है इतनने हैं को आपढ़िस मांथा है यह मतलब NCRT की लेंग्वेज है और भी केसे हैं और भी केसे हैं हो सकती है ठीक है एक दो तीन जाए पांच छे साथ नो दस ग्यारा ठीक है हाइड्रोजन कहीं से भी लिख लो अभी यह तो क्यों अलग अलग वो है ठीक है बस यह ग्रूप 18 है और यह ग्रूप 17 ग्रूप 16 ग्रूप 15 क्लियर है बिटार दें चलो नेक्स है मेजरेबल क्वांटिटीज ओफ गेसेश मेजरेबल क्वांटिटीज ओफ गेसेश पहला होता है मास देखो अब आगे जितने भी लोज है ना यह मेजरेबल क्वांटिटी पता होने चीज़ कि हम गेस को जो मेजर करेंगे तो कौन कौन सी क्वांटिटीज गेस के मेजर होते हैं गेस का मास कैसे मेजर किया जाते है पता है बहुत आसान है guess का mass किसे measure करोगे मान लो एक container में है ये container है container है इसका mass कितना है x ये ठीक व्य layered जैसे है अपने करते हैं किराना की सामान में ठीक है इसका container का mass बजन तोल लो इसके अंदर gesch जा लिये आपने और उसका mass कितना होगे तो अब बताओ गेज कितनी होगी मतलब गेज का मास कितना होगा इसमें तो अरी वाइनस एक सिदिंग ठीक है जनरली शॉप पर यह होता है कि आपका जो कंटेनर किता है यह आपका 100 ग्राम का कंटेनर किते का आपने इसमें गेज जा लिये और किते का वजन होगे एक सो दो ग्राम का तो आप बताओं गेज का मास एक्ष्यॉल किता है यह किसे आप खाली निटेंर से आप मास कर दो मास पता चल जाएगा थी आपको एसी चेप्टर में यह ठीक है अब आपका नेक्स्ट वॉल्यूम दूसरी मेजरिबल कॉंटिटी कौन सी है वॉल्यूम यह आपने पढ़ा हुए आपने बच्पन में वॉल्यूम क्या होता है लेंट इंटू ब्रेट इंटू है तो आप जिस भी बॉक्स के अंदर आप रखते हो आपकी गेस को वह वैसा रूप धारण कर लेती ही मालो ले इसका लेंट है वन सेंटिमेटर इसका ब्रेट ते किता वन सेंटिमेटर तो इसका टोटल वालियूम क्या हो जाएगा है यह लेट एयर क्योंटीमेटर क्यों क्योंकि वालियूम को फर्मड़ा क्या होता लेंज इंटू ब्रेट इंटू हाइड जिस भी नुMartutaniones में रिखो गया आप वो उसके यसाप से उसका volume हो जाएगा इसको अगर आपने cube में रखा यह से container में रखा तो इसका shape ऐसा हो जाएगा किसी एक cylinder में रखोगे तो cylinder के type से वो shape लेगा जैसा gas cylinder में तो liquid होती ही इसको भी बहुत भर-बर के कंप्रेस करके रखी जाती है तो मुद्धा यह नहीं है उसका volume क्या होगा इसका shape कुछ भी change हो जाएगा और volume इसकी according बदल जाएगा अच्छा यहां पर कुछ इसकी ऐसा unit क्या होगी volume की meter cube अगर units की बात करें तो volume की ऐसा unit क्या होगी meter cube 1 meter cube is equal to 1000 लीटर ठीक है 1 meter cube is equal to 1000 लीटर ठीक है लिखते जाओ यह 1 meter cube is equal to 10 to the power 6 centimeter cube होगा बच्पन में सब पढ़ा हुए आपने 1 milliliter is equal to किता होगा 1 milliliter is equal to 1 centimeter cube ठीक है 1 liter is equal to 1000 centimeter cube अभी conversion में बतानी रहा हूँ आप सब कर सकते हो आपस में एक दूसरे इधर उधर 1 liter is equal to 1 decimeter cube होता है d4 dec ठीक है जो की होता है किसके बराबर 100 ml के बराबर जो की होता है 10 to the power 3 centimeter cube के बराबर तो 1 meter cube is equal to 10 to the power 3 liter is equal to 10 to the power 3 decimeter cube यह सब कनवर्जन है अगर 1 meter cube को लीटर में करना है तो क्या ताउजन लीटर की हो ठीक है एक मिटर में किते centimeter 100 centimeter ठीक है तो कनवर्ट करते आएगा एक मिटर में 100 centimeter cube मतलब एक मिटर में 100 है तो मिटर क्यूब है तो कितनी बार centimeter लिखो के 100 into 100 into 100 तो 10 to the power 6 centimeter cube ठीक है तो 1 decimeter d e s i dec होता है वन मिली लिटर इस इक्वल टू किता होगा नाइट में पढ़ाता वन मिली लिटर इस इक्वल टू 1 centimeter cube यह तो पढ़ा ही था वन लिटर इस इक्वल टू 1000 क्यों पढ़ाता है और dc के साफ से गर कनवर्ट करें अच्छा तो डेसी के साफ से क्या कनवर्ट होगा वन लिटर इस इक्वल टू 1 decimeter cube इस इक्वल टू 1000 ml और 10 to the power 3 centimeter क्यों अधाने क्लव यह कनवर्ट तो आपको याद रहने चीए सच डेसी वेसी में तो कोई पूछता नहीं है इसमें में में जरूरी क्या चीज़ एक तो आपको पता होना चीज़ क्या वन लिटर में कित्ता होता है ठीक है और ज्याद से ज्याद आप यह हां वन मीटर क्यूब में कित्ता है और यह मिली लिटर का याद मिली लिटर तो कनवर्ट कर लोगे फिर तुम्हां आता है कनवर्ट करते मिली मतलब 10 to the power कि पार मायनस 3 मिली मतलब क्या होता है कि एवल याद करी तो पहले मिली मतलब 10 की पावर मैनस थी खिलो मतलब 10 की पार प्लस 3 कि इसके हिसाब से अपने को इतना इंपॉर्टेंट यह निए बस हां वाल्यूम है मिंटर क्यूब में आता है कुल मिला कि यह बुक में था मैंने आपको यह बता दिया हुआ तो पहली थी एक की वाल्यूम नजी यह कौन सी थी मैसरेबल पॉंटिटी दूसरी थी आप ये तीसला प्रेशर वेरी-वेरी इंपॉर्टेंट इसके बादर में आपको ज्ञाद आएगा और तरम का क्या होता है नाइंट में पढ़ा था क्लेसर्ट आप प्रेसर्ट का फॉर्स होर्स इस अपन में पेडिव Michal कि न्यमित हैं कि अ 5 और इन ओर दिद्ध को या का विरेओ को क्या करते हैं अ कि फि 결국 लगाया पर कितने क्याल ये आपर यह दो into the food लगा ठेटेशगें अ। कि एक पिन से फोड लगा रहे हो उतना पट्रिकुलार अपर लग रहा है तो उन सब को डिवाइट करकर आपका क्या निकल जाएका प्रेशर लग दिनिकल जाएगा अधा प्रेशर की यूनिट निकाल सकते हो और बिवाइट क्या बनेगी लिए प्रेश्र क्या होता है अपने इसा पड़ाता कि एरिया अगर कम रहता है अगर जादा रखते हो तो प्रेश्र क्या होता है कम लगता है ठीक है इसी लिए तो होता है जैसे जो आपके बेग होता है बेग के पट्टे अगर आप चोड़े रखते हो तो प्रेशर एरिया क्या ज्यादा तो प्रेशर क्या अप्लाई करते हैं आपको कम अप्लाई करते हैं या फिर अगर पतले पतले रख लोगे तो क्या ह क्था और अप्रेश जादा अपलाए शर्ट है यह बढ़ता ना यह बढ़ता यह घड़ता है यह बढ़ता है तो यह बढ़ता है ठीक है हाला कि अभी अपना ये चीज ये मुद्धा है नहीं चलो अब कुछ conversion 1 newton, meter square को बोलते हैं हम 1 pascal, क्या बोलते हैं very very important इसको लिख ले न pascal को pasb भी बोलते हैं 1 pascal is equal to 10 to the power minus 5 bar होता है bar भी एक unit होती है pressure की pressure की क्या होती है unit bar pressure की 2-3 unit होती है ये pascal इसकी कौन सी unit है SI ठीक है क्योंकि newton per meter square अच्छा यहां से 1 बार कित्ता हो जाए को बताओ 10 to the power 5 pascal ठीक है 10 to the power 5 नीचे जाके उदर जाके multiply हो जाएगा उसकी बाद फिर 1 atmospheric 1 ATM atmospheric pressure को क्या बोलते है 1 ATM होता है इसकी value होती है 1.01325 bar किती होती है अपके 1 atmospheric pressure का प्रेशर कित्ता होता है तो क्या बोलते है अपन 1 atmospheric pressure आप हमारे उपर atmosphere का दबाव कितना है 1 ATM का है जिसकी value बार में कितनी आती है 1.01325 bar जो कि ultimately 1 bar ही हो गया है approximation देखे तो पर वो exact value में नहीं आपर बताई हुई है यह आप theory में है 1.031325 into 10 to the power अच्छा बार किज़े के पासकल भी रख सकते है तो इतना पासकल भी हो सकता है आया एक बार की जगे बार की जगे बार की जगे 10 to the power 5 पासकल तो बार की जगे 10 to the power 5 पासकल भी हो सकता है ATM 1 ATM ठीक है और very important 1 ATM का जो value होता है that is 760 mm of HG कभी तुमने पढ़ा है यह तो पढ़ा ही होगा 760 mm of HG यह नहीं पढ़ा 760 mm of HG मैं बताता हूँ एक्षिली बेरो मेटर होता है एक container होता है मान लोग यह container है ठीक है बेरो मेटर एक डिवाइस होता है जो किसी भी गेस का क्या मेजर कर सकता है प्रेशर आपने देखा होगा कि प्रेशर या टेंपरेचर किसी भी चीज को मेजर करने के लिए हम पारा यूज करते हैं जिसको एच जी बोलते हैं जिसको एंदी में इंग्लिश में मर्क्यूरी कहा जाता है जो कि green color का silver color का होता है वो एक exception है वो एक तरीकी की metal है जो की liquid state में पाया जाता है देखा है आपने डाक्टर के पास गए हो आता है ना उसकी normal value जो होती एटमॉसपरिक प्रेशर वो 707 मिलीमेटर होती ही मतलब वहापर क्या होता है तो ऐसा ऐसे लाइनिंग होती है कि यह हाइड होती दिय्क्राइट टी किया हिए प Скटा नहीं चटी कि रहा हैuerdo इक मांने पूण के अच्छे के यह सो नहीं कि प्रेशर बता रहा है इतना प्रेशर बता इस प्रेशर को बोल देते हैं पी अट मतलब कोई प्रेशर नहीं समय यह पारा होगा यह कितनी लाइन पर वागा साफतो साट मेटर हैसी अपर कर दिया तो अब यह क्या करें कि दबाव टालेगी तो हैट क्या हो जाएगी बढ़ जाएगी और यहां पर कुछ P1 नाम का कुछ प्रेशर बनेगा जो कि अब हाइट के इसाप से यहां पर अगर तो यहां पर किता आएगा कुछ कुछ मान लो 800 कुछ मान लो ऊपर प्रेशर क्या होगा धीरे धीरे बढ़ता जाएगा तो अपना जो एट्मास्पेर का प्रेशर होता है तो वह कितने पर पड़ा हुआ रहता है सेवन सिस्टी मिलिमीटर ओफ एट्मास्पेर का वह इतना है और जैसे जैसे मुचाई पर जाते हैं न दबाव कम हो जाता है पर जाते जाते प्रेशर क्या होता है काम होते बात क्रणी है इसलिए त्शुरी टर्म की बात करें इसको क्या नाम दिया हमने प्रेशर चलो यह क्लियर हुआ मud anunci instagram तो नाम क्या है वे रोमीटर ठीक है इससे आप गेस का प्रेशर मेजर करते हो प्लियर है और इसमें अपने यूनिट कौन सी पड़ी इसकी जो एसा यूनिट कौन सी है पास्कल जो की वन न्यूटन पर मीटर स्क्वर कोई वन पास्कल केते हैं पास्कल का कनवर्शन बार में बाइस दिए खैना वन पास्कल कित्ते बार के बराबर होता है ठीक है और वारं पाइस ग्रमसन आप तैन प्वर्शन फाइब कर निगूब यू तन निगे बड़ा o nu करबाद कि पास्कल वह एक इकलो ता दस की पावर पांच पासकल के बराबर है नहीं समझ रहे हो मतलब उदर एक लगा है और दस की पावर पांच पासकल लगें ठीक है यह तो क्या जैसे किलो ग्राम वगेर और इसमें नहीं दी जाती इसमें यह पासकल वगेरा में करवर्ड हलाकि किलो पासकल अब तुम बोल सकते हो किलो पासकल मतलब किता हो गया टेंडी पावर थ्री पासकल किलो मतलब दस की पावर तीन आखरी फिसिकल कॉन्टिटी है चोथी कौनसी है टेंपरेचर टेंपरेचर की एसा यूनेट सबसे बड़ी गलती सेल्सियस नहीं होती है केल्विन से डिग्री सेल्सियस में किसे कनवर्ट करते हो फॉर्मला यह रहा ठीक है मतला बंदेल डिग्री सेल्सियस किते यह ब्रावर होगा केल सभीन में सेह किव START करते हैं दिग्री सेल्सियस कितना जोड़ तो फिर किसमें उत्तर आजाएगा केलविन में जैसे 100 डिग्री तो यहां 100 चिपका है 100 प्लस 283 केलविन रूम टेंपरेचर मालव 27 डिग्री है 27 डिग्री सेल्सियस रूम टेंपरेचर हम लेते हैं तो वो कित्छे केलविन के बराबर होगा आरूंड तीन सो यहंदों तैंडों केलविन क्या पाथ समझने आ रहे हैं इसे और भी सारे कन्वर्जन आप कर सकते हो अच्या फेरेनाइट में क्या कन्वर्जन होता है फेरेनाइट वो डिग्री में परना नाइट में एक और फाम्वला नाइन बाइफ डिग्री सेल्सियस डिज्एह्ट के प्लास 32 यह जो बुखार नापतें आप आपका जो बुखार होता ना बोलतें 102 वह किसमें ना पाजाता है वह बाद समझ में आ रही है मान माल लीजे कि आपका बुखार है कितना आपके आपका कि यह सुखार है और है यह गितना है नाइट तो खेश्थ क्ता हैं चिर्फ दूच्छ करते हैं क्योंकि जादा चुंकि आजवी टेंप्रेचर वगएर पानी का उबाला लेने वाला टेंपरेचर हो गया तो पीड़ी चीज को विल कर पाते हैं तो डिग्रीज अगर सेल्श्यस में निकालोगा तो इतना हो जाएगा निकाल के बताओ 129 by 5 x निकालना है याप ए प्लस 32 मतल्ब इसको degree centiate मतलब x मान लिया है जो निकालना है अब कैसे करेंगे 32 उदर जाएगा 102 में से 32 गया है तो कित्ता बचेगा 70 is equal to 9 by 5 x इसको उदर जर बेजा तो 70 into 5 अपाँ़ में 9 into x कि इसको दासी मानले अपन साथा पंजा पेटिस जैसे तीन सो पचास अपाउन में नो दस मत मानों इसकी कुछ वैल्यू प्रॉक्स नहीं कर सकते क्योंकि बॉली टेंप्रेचर यह बॉली टेंप्रेचर पॉइंट टू पॉइंट डिग्री में भी बहुत ज्यादा फरक होता है कि क्लियर है कि तीन सो पचास अपान में नो अगर हम केल्सी से करेंगे तो कित्ता हो जाएगा 38.8 कित्ता होता है एक्स इखल टू 38.8 डिग्री से समझे तो आपको पता है ना वो टेंप्रेचर वो आजकल लोग करते थे चेक करते थे तो चेक करते थे से कितना तो वह पर उनको फेरेनाइट समझ में नहीं वह लिमिट कर देते तो फेरेनाइट और डिग्री दोनों में रहता उनके पास त्थे करते यूणिट कंवर्जन आएसी होता है दिखाया तो यूणिट अगर इसी दीए तो ऐसा मतलब जो चील अकसी दो फेरेनाइट है वह डिग्री में कैती है 28.8 degree Celsius सब में degree भी गुज होता है degree Fahrenheit degree Kelvin degree Celsius ठीक है Kelvin में थीक है Kelvin में होता है तो मतलगा न थीक है मैंने नहीं लगाए Kelvin तो Kelvin होता है केबल ठीक है चलो degree Fahrenheit और degrees integrate जरूर होता है कि यह हमारा था कि कौन से चीज़ हैं कि मेजर्मेंट आफ गेशेस गेशेस काम जो मेजर्मेंट करते हैं न वो यह सब करते हैं ठीक है इसके बाद जो होते हैं हमारे लॉज होते हैं ठीक है इसमें कुछ लॉज होते हैं वो लॉज के बारे में बात करते हैं तो अभी मैस कर ल